अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel and to my new video. I hope you all are doing good. तो आइए आज के वीडियो की करते हैं शुरुआत और वीडियो की जो शुरुआत है वो हम रात के डिनर से कर रहे हैं। खा, रात के खाने में ये दो दिन पहले का वीडियो है तो हमने रात में बनाया हुआ था chicken do pyaaza. बहुत ही ईजी और जल्दी बनने वाली रेसिपी है तो चलिए मैं आप सबके साथ इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले हम एक ले लेंगे तवा, उसके अंदर हम कुछ मसाले भून लेंगे जिसमें था दो टेबल स्पून धनिया और एक टेबल स्पून ज़ीरा था और तीन से चार जो हमारे पास रेड चिल्ली थी, होल जो रेड चिलीज़ होती हैं उनको अच्छे से भून लेंगे इन सब मसालों को और ठंडा होने रख देंगे। उसके बाद हमने ले लिया है एक के जी के करीब Chicken है। उसके अलावा इसमें हम डालेंगे ढेर सारा प्याज, क्योंकि ऑफकोर्स ये दो pyaaza है तो इसमें बहुत सारे प्याज पड़ेंगे। तो हमने लगभग चार प्याज लेके कट करके उसे ऐड कर दिया था। उसके बाद हमने तीन से चार ग्रीन चिलीज़ और तीन से चार जो रेड चिली होती है ना वो वो ऐड किया। उसके बाद हमने पाँच से छः जो गार्लिक क्लोव्स होते हैं, उसके बाद वन टेबल स्पून है हमारा जिंजर गार्लिक का पेस्ट और दो हमारे तेज़ पत्ते हैं, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा है और दो से तीन हमारे पास लौंग है। उसके अलावा यहाँ पर हमने दो से तीन छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची भी इसमें शामिल की है। और बस इन सारे जो हमारे खड़े मसाले ऐड हो गए हैं, उसके बाद हमने इसमें ऐड कर दिया है सॉल्ट, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। एंड बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और आपने इसे रख देना है गैस पे पकने के लिए। तो शुरुआत में आपको फ्लेम थोड़ा सा हाई रखना है। पाँच मिनट के बाद हम जो फ्लेम है उसको मीडियम करके कुक कर सकते हैं Chicken को। तो यहाँ पर हमने उसके बाद तीन से चार जो ब्लैक पेपर होल होते हैं ना, काली मिर्च, उसको कूट के वो भी ऐड कर दिया है। उसके अलावा हमने दो टेबल स्पून के करीब इसमें ऑयल ऐड किया और फिर लास्ट में मम्मा को जो है वो प्याज थोड़ा कम लग रहा था इसमें, क्योंकि ढेर सारा प्याज यूज़ होता है ना, तो मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज फिर से कट करके तो हमने ऐड कर दिया है। तो इन सब चीज़ों को मिक्स करके आपने जो ढक्कन ढक के ना Chicken को around seventy to eighty percent cook करना है। उसके बाद ये देखिए एटी परसेंट जो Chicken हमारा कुक हो गया। उसके बाद हमने यहाँ पर एक टेबल स्पून भर के जो है वो गरम मसाला पाउडर डाला है और एक बड़े साइज़ का टमेटो है तो उसको चॉप करके हमने वो भी ऐड कर लिया है। तो बस इन सब चीज़ों को मिक्स करके हम जो Chicken Chicken जो है वो हमारा फुली कुक कर देंगे। तो यहाँ पर क्योंकि अभी सिर्फ eighty seventy to eighty percent he cook हुआ है ना, तो बस बाकी का Chicken अब हम ढक के से फिर से कुक कर लेंगे। और यहाँ पर ये देखिए मैं मेरे पास टाइम था तो मैंने सोचा कि रेड चिली फ्लेक्स मम्मा ने बोला कि मतलब उन्होंने बोला कि बना दो, क्योंकि हम पहले बा, बाहर से लाया करते थे, बट उसका जो एक तो कलर उसमें ऐड किया जाता है एंड सेकेंड थिंग कि इसका जो तीखा ना हम घर में जो बनाते हैं रेड चिली फ्लेक्स वो काफ़ी ज़्यादा स्पाइसी होता है, मतलब एक स्पून भी डालेंगे ना तो सफिशिएंट हो जाता है, बहुत स्पाइसी होता है। तो इसके लिए हमने सोचा तब से हम घर में ही बनाते हैं। तो बस यहाँ पर मैं रेड चिलीज़ को है ना वो ग्राइंडर में पीस के और इस तरह के कंटेनर में इसे स्टोर कर देंगे हम। तो ये देखिए हमारा जो Chicken है वो ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। उसके बाद हम ऊपर से ना ये वाला मसाला डाल रही है, वही मसाला है जो हमने स्टार्टिंग में धनिया ज़ीरा का जो भुना था ना मसाला, उसको हमने पीस लिया मिक्सी में। तो बस वो सारा मसाला हम लास्ट में ऐड करेंगे। इसे बिल्कुल एकदम लास्ट में ही ऐड किया जाता है इस मसाले को, इसका ताकि अच्छे स्मेल के लिए और फ्लेवर भी इन्हांस हो जाता है इसका काफ़ी। तो बस ये देखिए हमारा जो chicken do pyaaza है वो ऑलमोस्ट मतलब बन चुका है बिल्कुल। बस हमने रोटियां भी बना ली थी और बस अब हम इसे सर्व कर लेंगे।
तो ये है नेक्स्ट डे का video clip I mean Friday का है। और मैं यहाँ पर जा रही थी, बाहर मैं तैयार हो रही हूँ कि बाहर एज इन मैं अपनी एक फ़्रेंड से मिलने जा रही थी, जो मेरी जूनियर कॉलेज की फ़्रेंड है। एंड हम काफ़ी सालों के बाद I mean जब से कॉलेज ख़त्म हो गया उसके बाद हम मिले ही नहीं। तो वैसे हम रियूनियन नहीं रखा था एक्चुअली हम लोगों को काम था, मुझे एक्चुअली काम था तो बस मैं उससे हमने डिस्कस किया। मैं आप सबके साथ बताने वाली हूँ कि मैं कुछ आ, किसी चीज़ पे काम कर रही हूँ तो इंशाल्लाह आगे चल के शेयर करूँगी कि क्या है वो चीज़ आप सबको ज़रूर पता चलेगी। तो बस उसी सिलसिले में मैं उससे बात करने गई थी हम दोनों को कुछ डिस्कस करना था प्लानिंग श्लानिंग करनी थी थोड़ी बहुत। तो उस वजह से मैंने जुम्मा की नमाज़ जो है वो ज़ोहर की जो नमाज़ है वो पढ़ ली थी उसके बाद जल्दी से खाना खा के मैं निकल गई थी। मुझे लगा कि कहीं उसे वेट ना करना पड़े क्योंकि वो भी काफ़ी दूर से आ रही थी। एंड वहाँ पर जब मैं पहुँची तो मुझे पता चला कि वो अभी तक पहुँची नहीं है। मुझे वहाँ पर स्टेशन पे आधा, लगभग आधा पौना घंटा उसका वेट करना पड़ा। बट या कोई बात नहीं और हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आया। मतलब हम लोगों ने इतनी बातें की अपने पुराने दिनों को याद करके। तो हम लोग काम की तो बात तो हो गई थी जल्दी और बाकी का वक्त जो है हम लोगों ने आलतू फालतू की बातें इधर उधर की बातें करने में वेस्ट किया। उसके बाद हम लोगों ने थोड़ी बहुत अपना जो खाना वाना खाया। एंड बस फिर उसके बाद मैं घर पे आ गई। शाम तक I think मुझे छः बज गए थे घर पहुँचते पहुँचते। तो यहाँ पर ये आ, मैं संडे मॉर्निंग का जो है वो वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ और हम निकल पड़े हैं एक्चुअली बाहर। संडे को ये बज रहा था around five thirty in the morning तो हम लोग गए थे ज़रा मरीन और यहाँ पर बीकेसी वगैरह हम लोग को घूमना था। एक्चुअली मुझे काफ़ी टाइम से घूमना था। मरीन तो मैंने देखा हुआ है बट ये जो बीकेसी है आ, मैं कभी नहीं गई। I know मैं मुंबई में रहती हूँ एंड स्टिल मैंने कभी नहीं देखा है। तो बस इसलिए मेरा भाई मुझे बता रहा था कि सुबह सुबह वो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शांति होती है और अच्छा लगता है। तो मैंने एक हफ़्ते से उसे इतना रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ ले चल हमें तो फिर वो फाइनली मान गया संडे को जाने के लिए। तो मैं और मैंने अपनी मम्मा को भी रेडी किया कि प्लीज़ आप भी चलो, क्योंकि वो भी कहीं नहीं जाते हैं जल्दी। तो इसीलिए हम लोग सुबह सुबह निकले और हम लोग काफ़ी जल्दी वापस भी आ गए थे I think और the main thing इसकी बी के सी जो है वो मुझे देखने का मौका ही नहीं मिला <laughs> वो इसलिए, क्योंकि वहाँ पर जो कुछ रोड थे वो ब्लॉक करके रखा हुआ था उन लोगों ने, जो मेन रोड था जाने के लिए। वो इसलिए क्योंकि कुछ मैराथन वहाँ पर हो रहा था कंपटीशन तो इस वजह से वहाँ पर जो रनर्स होते हैं ना, उनको भागने के लिए जो स्पेस चाहिए थी, इस वजह से उन्होंने वो रास्ता कार्स के लिए, गाड़ियों के लिए बंद करके रखा था। तो बस हम बांद्रा गए तो थे बट वहाँ से थोड़ा बहुत घूम के हम वापस चले गए मरीन्स और मरीन्स में भी हम लोग ज़्यादा देर तक नहीं रुके थे। Hardly ten to fifteen minutes हमने रुका हुआ था क्योंकि वहाँ पर कुछ खास देखने लायक है नहीं, हमने सब देखा हुआ है वही। तो इस वजह से बस हम थोड़ी देर के लिए रुके और <laughs> मैं एक्चुअली अपने कैट को भी लेके गई थी। मैंने सोचा कि जैसे बाकियों के कैट्स को घूमना बहुत पसंद होता है, मैं उसे भी ले जाऊँगी बट यार वो इतना बदतमीज़ है। बदतमीज़ नहीं बट वो बेचारा वो डर रहा था क्योंकि वो कभी बाहर निकला नहीं है ना। तो इस वजह से वो बस डर गया था बहुत ज़्यादा तो हम लोगों को वापस गाड़ी घुमा कर उसे घर पर ड्रॉप करना पड़ा। वैसे घर पे तो मेरे अब्बू थे ही, वो सो रहे थे, उनको नहीं पसंद है ज़्यादा घूमना। तो घर पे अब्बू थे, बस हम तीनों गए हुए थे बाहर। And yeah I really enjoyed it मतलब काफ़ी दिनों के बाद मैं निकली, वैसे मैं नहीं निकलती हूँ, मुझे घूमना वूमना भी uh, मैं नहीं इतना घूमती हूँ बट ठीक है, मैंने मज़ा किया इन्जॉय किया हम लोगों ने वो थोड़ा सा भी टाइम। तो उसके बाद तो हम लोग घर पहुँच गए थे अराउंड एट फिफ्टीन तो मम्मा तो चले गए थे सोने क्योंकि वो बहुत जल्दी उठे हुए थे मतलब हम सब उठे थे तो वो तो चले गए थे सोने के लिए और मुझे बहुत ज़्यादा शदीद किस्म की भूख लगी हुई थी। तो वैसे तो कुछ था नहीं खाने को तो फिर मैंने सोचा और मेरा चीट डे भी था ऑफकोर्स तो मैंने इसलिए अपने लिए मैगी बना लिया और सुबह सुबह मैं यहाँ पर कार्टून देखने बैठ गई। इतना ज़्यादा पीसफुल मोमेंट था ना यार मतलब मेरे को इतना ज़्यादा पसंद है ना सुकून से बैठ के खाना खाना या कुछ भी स्नैक्स वगैरह खाना शांति में मुझे बहुत पसंद है तो यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था। तो उसके फ़ौरन बाद मेरा भाई एक्चुअली गया हुआ था बाहर, वो उसने हम लोगों को घर पे ड्रॉप किया और वो चला गया था यहाँ पर नाश्ता लेने के लिए। तो संडे को तो मैंने काफ़ी बार ये बात बताई कि हम लोग घर पे नाश्ता नहीं बनाते हैं कि तो हम इडली, चीला या फिर डोसा जो होता है ना वही वो बाहर से मंगवा के वही लेकर आते हैं। तो ये मेरा भाई ले आया था नाश्ता और मेरा एक्चुअली प्लान था कि मैं यहाँ पर ना संडे को चाय पाव जो होता है ना I think most of the लोगों को पता होगा कि क्या होता है पाव। तो हम लोग पहले बहुत खाए, बहुत एज इन जब हम लोग स्कूल में थे ना तो हम यही नाश्ता करते थे, बट फिर हम लोगों ने काफ़ी साल से बंद कर दिया बिकॉज़ इट्स नॉट हेल्दी ना, तो इसीलिए। बट मेरा बहुत ज़्यादा मन कर रहा था कि मैं पाव और चाय बिल्कुल पुराने दिनों की तरह खाऊं, बहुत मज़ा आता है, वो भी बटर लगा के। तो इसलिए मैंने अपने भाई को कॉल करके बोला था कि आते वक्त ले आना मेरे लिए ज़रूर पाव, तो इसलिए वो यहाँ पर ले आया है। और यहाँ पर मम्मा और जो अब्बू है वो तो अभी तक सो ही रहे थे वो दोनों, तो इसलिए मैंने अपने लिए और मेरे भाई के लिए जो नाश्ता वो यहाँ पर तैयार कर लिया है। बस यहाँ पर मैं बटर लगाऊंगी अब पाव में, एंड बटर मेरा काफ़ी ज़्यादा हार्ड था क्योंकि वो फ्रिज में था ना, तो इसलिए मैंने इसे फिफ्टीन सेकेंड्स है ना माइक्रोवेव कर लिया। हालांकि प्लास्टिक कंटेनर है उसको नहीं डालना चाहिए, बट कुछ सेकेंड्स के लिए चलता है। तो बस मैंने फिफ्टीन सेकेंड्स अराउंड इसे कंटेनर को जो है वो एज अ पूरा उठा के माइक्रोवेव में डाला और ये सॉफ्टन हो गया था। बिल्कुल लिक्विड नहीं करना है ना, हमें सॉफ्टन करना था, फिफ्टीन सेकेंड्स आर इनफ. तो बस यहाँ पर मज़े से मैंने पाव में बटर लगाया एंड उसके बाद मैंने तो यही नाश्ता किया था। मैं इडली नहीं खाती हूँ, मुझे इडली बिल्कुल नहीं पसंद है। आई लाइक डोसा, जो मसाला डोसा होता है ना वो, एंड मेदू वड़ा वगैरह, but I don't like idli. तो बस मेरे भाई ने इडली खाया था एंड मैं मैंने तो चाय पाव एंजॉय किया था और ऑफकोर्स मैंने मैगी भी खाया होता ना पहले, तो मेरा पेट भर गया था और इतना ज़्यादा भर गया था कि मैंने फिर लंच ही नहीं किया, मैंने सीधा रात का खाना खाया था। तो बस ये हमारा ब्रेकफास्ट यहाँ पर रेडी हो रहा है।
तो मेरी चाय भी यहाँ पर रेडी हो चुकी है और ये तो मैं इसे निकाल लूँगी कप्स में। आई नो ये बहुत बड़े बड़े कप्स है बट हम इसे पहले यूज़ किया करते थे बट फिर सब लोग बड़े हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं तो फिर इस कप को मतलब चाय इस कप में कोई हार्डली पीता है अदरवाइज़ वैसे हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मेरा ये देखिए नाश्ता जो हमारा तैयार हो चुका है और हम दोनों टीवी देखते हुए यहाँ पर नाश्ता एंजॉय कर रहे थे। तो बस ये था मेरा आज का वीडियो, आज का व्लॉग। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा and please please subscribe to my channel. And इन मिलते हैं इंशाल्लाह अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा and stay tune for my another vlog and stay positive, stay happy, bye.